तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम महात्मा गांधी जी से सम्मन्धित 25 most important question देखेंगे जो आपके सभी आने वाले exam के लिए helpful हैं तो इसलिए वीडियो कुरेंड तक देखते रहे हैं तो चलिए आज के वीडियो सुरू करते हैं तो दोस्तो आज का पहला प्रसन है महात्मा गांधी जी का जन्म कब हुआ था तो देखें महात्मा गांधी जी का जन्म हुआ था दो अक्टूवर 1889 को तो इसका आंसर ओप्सन बी हो जाएगा देखें महात्मा गांधी जी का जन्म दो अक्टूवर 1889 को गुजरात के पोरव इसके ओर तकुन इसलिए पुरती बर्स सही दिवस मनाया जाता है इसके बाद अगला कोशन है दो अक्टुवर को गांधी जैन्ती के साथ और किसकी जैन्ती मनाई जाती है तो देखे आप से भी जानते हैं दो अक्टुवर को गांधी जैन्ती मनाई जाती है देखें लाल बहादुर सास्तिरी का जन्म दो अक्टुवर 1904 को बराण सी के मुगल सराय में हुआ था कोस्टन नमर चार है महात्मा गांधी जी के राजनीतिक गुरू कौन थे तो दोस्तों ये कोस्टन कई बार एकजाम में पूछे जा चुका है तो ये कोस्टन महत्मा गांधी जी के राजनीतिक गुरू थे गोपाल करस्म गोखले तो इसका आंसर ओप्सन भी हो जाएगा और देखे इसके लाबा बात करें अगर आपसे कोस्टन पूछे जाए कि गांधी जी के अध्यात्मिक गुरू कौन थे यानि कि इनके प्रिणा दायक पुरुष कौन थे अध्यात्मिक गुरू तो गांधी जी के अध्यात्मिक गुरू थे लियो टोल्स इस्टोई तो दो गांधी जी को महात्मा की दिदी दि अगर Spaß चाहिए बात करें अग्चाहए बात करयें गंदी जी सरकार दो यह कहा था जवारलां एमने इसके लाबा देखे गांधी जी को राष्टपिता किस ने कहा था तो स्वास्चंदर बोस ने रंगून से कहकर इने राष्टपिता कहकर पुकारा था इसके लाबा देखे गांधी जी को अर्धनंग्न फकीर भी कहा गया था यह उपाधी भी दी थी तो यह उपाधी दी थी विश्टल चर्चिल आभम फ्रेंक मोरेस ने और गांधी जी को बन मैं बाउंडरी पोर्स भी कहा गया था तो यह कहा था लाड माउंट बेटेन ने तो गांधी जी को यहुआ उपाधी दी गई यह मेहत्पोने आपको यह याद रखनी है कि किसने कौन सी उपाधी दी थी इस 119 में जो जलिया वाला बाग हत्या कांड हुआ था तो इसके करण से गांधी जी ने केसर ए हिंदी की उपाधी को त्याग दिया था यानि की छोड़ दिया था इसके बाद कोशन नमर साथ है गांधी जी दच्छन अफरीका कब गए थे तो दिखे महात्मा गांधी जी जा में पूछा आता है कि गांधी जी दच्छन अफरीका से बापस भारत कब आई थे कब लोटे थे तो इसका अंसर ओप्शन बी हो जाएगा 9 जनवरी 1915 को तो दिखे 21 बरस के बाद गांधी जी दच्छन अफरीका से भारत बापस लोटे थे 9 जनवरी 1915 को इसलिए 9 गांधी जी ने सरप्रथम सत्यग्रह आसरम की स्थापना की थी 1915 में एहमदाबाद के कोचरव नामत इस्थान पर तो गांधी जी ने सरप्रथम सत्यग्रह आसरम की स्थापना की 1915 में गुजरात के एहमदाबाद के कोचरव नामत इस्थान पर इसके बाद ये जो सत्यग सब्सक्राइब कर दोस्तों जब 1919 में रोल एक्ट कानून आया था तो उस समय सब्सक्राइब की स्थापना महात्मा गांधी जी ने की थी तो इसका आंसर ओप्सन सी हो जाएगा इसके बाद कोशन नमर 11 है महात्मा गांधी जी ने पहली बार सत्य गिरह का प्रियोग कब किया था तो देखे ये कोशन कई बार एक जमें पूछे आता है कि गांधी जी ने पहली बार सत्य गिरह का प्रियोग कब किया था तो इसका आंसर ओप्सन यह हो जाएगा देखे, महात्मागा गांधी जी ने सरपिर्थम सत्यग्रह का प्रियोग दच्छल अफरीका में 1906 में किया था, यहाँ पर इन्होंने अपना सबसे पहले आंदोलन चलाया था, इसके बाद कोसन नमर 11 है, गांधी जी ने भारत में प्रिथम सत्यग्रह का प्रियोग कब किया अब देखे बात करें कि महात्मा गांदी जी ने भारत में पहली बार सत्यग्रह का प्रियोग कब किया था पहली बार अंदोलन कब किया था तो यह किया था 1970 में तो इसका अंसर ओप्सन डी हो जाएगा गांदी जी ने 1970 में भारत में पहली बार सत्यग्रह का प्रियोग बिहा गांधी जी ने चोरा चोरी कांट के करण इस्थागित कर दिया था इसके बाद गांधी जी ने सवीने अवग्या अंदोलन चलाया था जोकी 1930 से 1931 तक चला था और इसी दुरान सवीने अवग्या अंदोलन के दुरान गांधी जी ने नमक सत्यग्रह चलाया था 12 मार्च 1930 से 6 अपरेल 1930 तक दिखे इस नमक सत्यग्रह में गांधी जी ने सावरमती आशरम से डांडी गाम तक 24 दिनों की पैदल यात्रा का मार्च निकाला था इसके बाद गांधी जी ने एक दलित आंदोलन चलाया था जोकि 1933 में चलाया था तो ये आंदोलन चुआ चूद बिरोधी आंदोलन था इसके बाद गांधी जी ने सबसे महत्तपुल आंदोन चलाया था जोकि भारत की स्वतंतरता के लिए चलाय गया था तो भारत चुड़ आंदोलन की सुरुआत हुई थी 8 अगस 1942 को तो इसे आंदोलन के दोलन गांधी जी ने करोया मरो का नारा भी दिया था तो ये सई पोइंट याद रखने महत्तपुल ने इसके बाद कोस्टन नंबर 13 है करोया मरो का नारा किसने दिया था तो दोस्तो करोया मरो का नारा महत्मा गांधी जी ने भारत चुड़ आंदोलन के दोरान दिया था 1942 में तो इसका आंदोलन ओप्सन ये हुजाएगा इसके बाद नेस्ट कोस्टन है दच्ण अफरीका में गांधी जी दोरा शुरू किये गए सप्ताहिक का क्या नाम था तो इसका राइट आंसर ओप्सन सी हो जाएगा इंडियन ओपीनियन तो देखे महात्मा गांधी जी ने दच्ण अफरीका में एक सप्ताहिक समचार पत्र निकाल था जिसका नाम था इंडियन ओपीनियन अब देखे इसके बाद करें इंडियन ओपीनियन महात्मा गांधी जी के दोरा 1904 में सुरू किया गया था जो की दच्छन अपरिका में चला गया था तो ये एक समचार पत्र था दीखे इसके प्रिथम संपादक कोन थे तो मनसुख लाल नजर थे तो याद रखना है इसके बाद कॉस्टन नमर 15 है हिंद स्वाराज पुस्तक के लिखक कोन है तो देखे हिंद स्वाराज पुस्तक के लिखक है महात्मा गांधी तो इसका अंसर ओप्सन दी हो जाएगा तो ये जो बुख है हिंद स्वाराज तो ये 1919 में लिखी गई थी महात्मा गांधी जी के दौरा गुजराती भासा में इसके बाद अगला गांधी जी के आत्म कथा का क्या नाम है तो दोस्तो गांधी जी ने सोय में अपनी आत्म कथा लिखी थी जिसमें इन्होंने अपनी जीवन के बारे में लिखा था तो इनकी आत्म कथा का नाम है सत्य के प्रियोग तो इसका answer option D हो जाएगा देखे गांधी जी ने इस सत्य के प्रियोग यानि कि अपनी आत्म कथा को गुजराती भासा में लिखा था इसके बाद देखे इस आत्म कथा को कई लेखों को ने हिंदी में अनुबाद किया है लेकिन गांधी जी ने इसे गुजराती भासा में लिखा था तो गांधी जी के आत्म कथा का क्या नाम है सत्य के प्रियोग इसके बाद कोस्ट नमर 17 है यंग इंडिया जो कि एक सब्ताहिक पत्रिका थी तो इसके लिखा कोन है तो इसका अंसर ओप्सन D हो जाएगा महात्मा गांधी तो दिखे यंग इंडिया ये एक सब्ताहिक पत्रिका थी जो कि महात्मा गांधी जी के द्वारा सुरू की गई थी और ये अंग्रेजी भासा में निकाली जाती थी इसके बाद अगला कोस्टन है तो दिखे नब जीवन और हरिजन सेवक नामक समचार पत्रों का समपाधन किसने किया था तो दिखे नब जीवन और हरिजन सेवक ये भी एक समचार पत्र थे समयानी के समचार पत्र काई थी तो इनका समपाधन भी महात्मा गांधी जी ने किया था तो इसका आंसर option D हो जाएगा इसके बाद next question है हरीजन सेवक संगी की स्थापना किसने की थी तो देखे हरीजन सेवक संगी की स्थापना की थी महात्मा गांधी जी ने तो इसका आंसर option B हो जाएगा देखे महात्मा गांधी जी ने हरीजन सेवक संगी की स्थापना पूरे की यर्वदा जेल में 1932 में की थी तो याद रखने कब की थी 1932 में और कहाँ पर की थी पूरे की यर्वदा जेल में इसके बाद अगला कोस्टन है गांधी इरिविन समझोता कब हुआ था तो दोस्तों मौश्ट इंपोर्टेंट कोस्टन है ये कोस्टन कई बार एकजाम में बीच में तो गांधी इरिविन समझोता पांच मार्च 1931 को महात्मा गांधी जी और लाड इरिविन के बीच हुआ था और देखे इस गांधी इरिविन समझोते को दिल्ली पैक्ट के नाम से भी जाना जाता है तो याद रखना है इसके बाद अगला कोस्टन है किस एक मार् करनाटक के बेलगाम कांग्रेस अधिवेशन के दक्सता की थी जो कि 1924 में हुआ था इसके बाद अगला कोस्टन है किसनी क्रिप्स मिशन को एक पोस्ट डेटेड चेक कहा था महात्मा गांधी जी ने तो इसका अंसर ओप्सन सीव जाएगा अब दिखे क्रिप्स मिशन की ब कर्के दिखे क्रिप्स तो याद रखनैंfounder अगला कोस्टन है महात्मा गांधी जीका समाधी इस्थल क्या कहलता है तो महात्मे गांधी जी के समाधी इस्थल को कहा जाता है राजगाट जो की दिल्ली में है तो इसका answer option D हो जाएगा दिखे बात करें सांती बन की तो सांती बन ये पंडी जवालाल नहरू का समाधिस थल है सक्थ इस थल ये इंद्रा गान्दी का समाधिस थल है और विजय घाट ये लाल बहादर सास्तिरी का समाधिस थल है तो याद रखना है तो दूस प्लेइलिस्ट मिल जाएगी आप बहां से जाकर देख सकते हैं तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आया है और आपको वीडियो अच्छा लगाओ आपके लिए हैल्फ लो तो फिलीज वीडियो को लाइक को सेर करना साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर ले तो चले मिलते नेक्स्ट वीडियो में